नमस्कार, कहानी संसार में लिजे सुनिये, कथा सामराट मुशी प्रेम चंद की लिखी कहानी, जिसका शिर्सक है, लेखक, वाचनस्वर मेरा यानी अनुराग शौधरी का है। प्रातहकाल महाशे प्रवीर ने बीस दफा उबाली हुई चाय का प्याला तैयार गिया, और बिना शक्कर और दूध के पी गए। यही उनका नास्ता था। महीनों से मीठी, दुधिया, चाय ने मिली थी, दूधा और शक्कर उनके लिए जीवन के आवश्यक पदार्थों में न थे। घर में गए जरूर की पतनी को जगा कर पैसे मांगे, पर उसे फटे मेले लिहाप में निद्रा मगन देखकर जगाने की इच्छा ने हुई, पर उन्होंने कलम दावाद समाली और किताब लिखने में तल्लीन हो गए, जो उनके विचार में इस शताबदी की सबसे बड़ी रशना होगी, जिसका प्रकाशन उन्हें गुमनाम से निकाल कर ख्याती और समरिध्धी के स्वर्ग द्वार पर पहुँचा देगा। दूध और सक्कर मिलाने से उसका स्वाद बिगर जाता है, डाक्टरों की भी यही राय है कि चाय हमेशा साधा पीनी चाहिए, योरोप में तो दूध का बिलकुल रिवाज नहीं, ये तो हमारे यहां के मधुर प्रेराईसों की इजाद है, जाने तुम्हें फीकी चाय कैसे अच्छी लगती है, मुझे जगा क्यों ने लिया, पैसे तो रखे थे, महाशे प्रवीर फिर लिखने लगे, जवानी ही में उन्हें ये रोग लग गया था, और आज बीस साल से वह उसे पाले हुए थे, इस रोग में देह घुल गई, स्वास्त घुल गया, और चालिस की अवस्था में बुढ़ा पे ने आगेरा, पर यह रोग असाध्य था, सुर्योदय से आधी रात तक यह साहित्य का उपासक अंतर जगत में डूबा हुआ, समस्त संसार से मुह मोडे, हिरदय के पुस्प और नैवेद्य चढ़ाता रहता था, पर भारत में सरस्वती के उप अभाव के रूप में ने प्रकठ होती थी, उसकी सबसे निर्दय क्रीडा ये थी कि पत्रों के संपादक और पुस्तकों के प्रकाशक उदारता पुर्वक सहायता का दान भी न देते थे, कदाचेत सारी दुनिया ने उसके विरुद्ध कोई शडियंतर सरश डाला था, यह तक कि इस निरंतर अभाव ने उसके आत्म विस्वास को जैसे कुचल दिया था, कदाचेत अब उसे ये ज्यात होने लगा था कि उसकी रशनाओं में कोई सार, कोई प्रतिभा नहीं है और यह भावना अत्यंत हिर्दय विदारक थी, यह दुरलभ मानो जीवन योही कि इसकीन भी नहीं कि संसार ने चाहे उसका सम्मान ने किया हो पर उसकी जीवन कृती इतनी तुक्ष नहीं, जीवन की आउशकताएं घटे घटे सन्यास की सीमा को भी पार कर चुकी थी, अगर कोई संतोष था तो उसकी जीवन सहचरी त्याग और तप में उनसे भी दो कद दमागे थी, सुमित्रा इस दशा में भी परसन्न थी, प्रवेर जी को दुनियाशे सिकायतों पर सुमित्रा जैसे गेंद में भरी हुई वायू की भाती उन्हें बराबर बाहर की ठोकरों से बचाती रहती थी, अपने भागे का रोना तो दूर की बात थी, इस देवी ने क जाय का प्याला समेटते हुए कहा, तो जाकर घंटा आत घंटा कहीं घूम फिर क्यों नहीं आते, जब मालूम हो गया है कि प्राण देकर काम करने से भी कोई नतीजा नहीं, तो ब्यर्थ क्यों सिर्ख पाते हो, प्रवीर ने बिनमस्तक उठाए कागज पर कलम चलाते हुए कहा, लिखने में कम से कम ये संतोस तो होता है कि कुछ कर रहा हूँ, सेर करने में तो मुझे ऐसा जान पड़ता है कि समय कनाश कर रहा हूँ, यह इतने पढ़े लिखे आदमी नित्य प्रति हवा खाने जाते हैं तो अपने समय कनाश करते हैं, मगर इनमें अधिकांश वही लोग हैं, जिनके सेर करने से उनकी आमधनी में बिल्कुल कमी नहीं होती, अधिकांश तो सरकारी नोकर हैं, जिनको माशिक बेतन मिलता है, या तो ऐसे पेशों के लोग हैं, जिनका लोग आदर करते हैं, मैं तो मिल का मजूर हूँ, तुमने किसी मजूर को हवा खाते उन लोगों को है जिनके जीवन में आनन्द और स्वाद है मेरे लिए तो जीवन भार है इस भार को सिर पर कुछ दिन और बनाए रहने की अभिलाशा मुझे नहीं है सुमित्र निराशा में डूबे हुए सब्द सुनकर आखों में आसु भरे अंदर जली गई उसका दिल कहता था इस तपस्वी की किर्ति कोमुदी एक दिन अवस्य फैलेगी चाहे लक्षमी की अकृपा बने रहे किन्तु प्रवेड महोदयम निराशा के उस सीमा तक चुके थे जहां से प्रतिकूल दिशा में उदय होने वाली आशा में उशा की लाली भी न दिखाई देती थी एक रईस के यहां कोई उस्सो है उसने महाशा परवेड को भी निमंदरित किया है आज उनका मन आनंद के घोड़े पर बैठा हुआ नाच रहा है सारे दिन वह इसी कलपना में मागन रहे राजा सहब किन सब्दों में उनका स्वागत करेंगे और वह किन शब्दों में उनको धन्यवाद देंगे किन प्रसंगों पर वारता लाप होगा और वह किन महान भावों से उनका परचे होगा सारे दिन वह इन ही कलपनाओं का आनंद उठाते र दो पहर ही से उन्होंने तैयारियां शुरू की, हजामत बनाई सावन से नहाया सिर में तेल डाला, मुस्किल कपणों की थे, बुद्धत गुजरी जब उन्होंने एक अचकन बनवाई थे, उसकी दशा भी उन्हीं की दसा जैसी जीन्ड हो चुकी थे, जैसा जरासी सर्दी य गर्मी से उन्हीं जुकाम सिर्दर्द हो जाता था, उसी तरह हुआ अजकन भी नाजुक मिजास थी, उसे निकाला और जाड पोंच कर रखा, सुमित्रा ने कहा तुमने ब्यर्थी ये निमंत्रण स्विकार कर लिया, लिख देते मेरी तबियत अच्छी नहीं है, इन फटे जो है कि राजा साहब ने मुझे निमंत्रित किया है, मैं कोई औहदेदार नहीं, जमिदार नहीं, जागिर्दार नहीं, ठेके दार नहीं, किवल एक साधरन लेखक हूँ, लेखक का मुले उसकी रशनाय होती हैं, इस एतवार से मुझे किसी भी लेखक से लज्जित होने का कारण नहीं है सुमित्रा उनकी सरहलता पर दया करके बोली तुम कल्पनाओं के संसार में रहते रहते प्रत्यक्ष संसार से अलग हो गए हो मैं कहती हूँ राजा साब के लोगों की निगाह सबसे जादे कपड़ों पर ही पड़ेगी सरहलता जरूर अच्छी चीज है पर इसका अर्थी ये तो नहीं कि या आदमी फूहड बन जाए प्रवीड को इस कथन में कुछ सार जान पड़ा बिद्वत जनों की भात उन्हें भी अपने भूलों को स्विकार करने में कुछ बिलंब नहोता था बोले मैं समझता हूं दीपक जल जाने के बाद जाऊं मैं तो कहती हूं जाओ ही क्यों अब तुम्हें कैसे समझाऊं परतेक प्राणी के मन में आदर और सम्मान की एक छुधा होती है तुम पूझोगी ये छुधा क्यों होती है इसलिए कि ये हमारे आत्मविश्वास की एक मंजिल है हम उस महान सत्ता के सुक्षमान से हैं जो समस्त ब्रहमांड में ब्यापता है अंश में पूर्ण के गुणों का होना लाजमी है इसलिए किर्थी और सम्मान आत्मुन्नती और ग्यान की और हमारी स्वभाविक रूची है मैं इस लालसा को बुरा नहीं समझता सुमित्रा ने गला छुडाने के लिए का अच्छा अच्छा भाई जाओ मैं तुमसे बहस नहीं करती लेकिन कल कले कोई बेवस्था करते आना क्योंकि मेरे पास किवल एक आना और रह गया है जिनसे उधार मिल सकता था उनसे ले चुकी हूँ और जिससे लिया उसे देने की नौबत नहीं आई मुझे तो और अब कोई उपाय नहीं सूचता प्रवीर ने एक छड़ की बात कहा दो पत्रिकाओं से मेरे लेखों के रुपए आने वाले हैं शायद कल तक आ जाएं और अगर कल उपवासी करना पड़े तो क्या चिंता हमारा धर्म है काम करना हम काम करते हैं और तनमन से करते हैं अगर इस पर भी हमें फाका करना पड़े तो मेरा दोश नहीं मर ही तो जाओंगा हमारे जैसे लाखों आदमी रोज मरते हैं संसार का काम जियों कते हों चलता रहता है फिर इसका क्या गम कि हम भूखों मर जाएंगे मौत डरने की वस्तु नहीं मैं तो कबीर पंथियों का कायल हूँ जो अर्थी को गाते बजाते ले जाते हैं मैं इससे नहीं डरता तुमी कहो मैं जो कुछ करता हूँ इससे अधिक और कुछ मेरी शक्ति के बाहर है या नहीं सारी दुनिया मीठी नीद सोती है और मैं कलम लिए बैठा रहता हूँ लोग हसी दिल लगी आमोध प्रमोध करते रहते हैं मेरे लिए वो सब हराम है यहां तक की महीनों से हसने की नौबत नहीं आई होली के दिन भी मैंने तातील नहीं मनाई बीमार भी होता हूँ तो लिखने की फिक्र सिर पर सवार रहती है सोचो तुम बीमार थी और मैं बैठ दे के हाँ जाने के लिए समय न पाता था अगर दुनिया नहीं कदर करती तो नहीं करे इसमें दुनिया का ही नुकसान है मेरी कोई हाने नहीं दीपक का काम है जलना उसका प्रकाश फैलता है या उसके सामने कोई ओट है इससे उसे प्रियोजन नहीं मेरा भी ऐसा कौन मित्र परचित या संबंधी है जिसका मैं आभारी नहीं यहां तक कि अब घर से निकलते शर्म आती है संतोस इतना ही है कि लोग मुझे बदनियत नहीं समझते वे मेरी कुछ अधिक मदद न कर सके पर उन्हें मुझे सहानुभूती अवस्य है मेरी खुशी के लिए इतना ही काफी है कि आज वह औसर तो आया कि एक रईस ने मेरा सम्मान किया फिर शहसा उन पर एक नशा सचा गया गर्व से बोले नहीं मैं अब रात को ने जाऊंगा मेरी गरीबी अब रुसवाई की हद तक पहुच चुकी है उस पर परदा डालना ब्यारत है मैं इसी वक्त जाऊंगा जिसे रईस और राजे आमंत्रित करें वह कोई ऐसा वैसा आदमी नहीं हो सकता राजा सहाब साधारन रईस नहीं है वह इस नगर के ही नहीं भारत के विख्यात रईसों में है अगर अब भी मुझे कोई नीचा समझे तो वह खुद नीचा है संध्या का समय है प्रमीर जी अपनी फटी पुरानी अचकन और सड़े हुए जूते और बेढ़ंगी सीटोपी पहने घर से निकलते खामखवा बांगडू उचक्की से मालूम होते थे डील डवर और चेहरे मुहरे के आदमी होते तो इस ठाट में भी एक शान होती अस्थोलता स्वेंग रोब डालने वाली वर्स्तु है पर साहित्य सेवा और अस्थोलता में भी रोध है अगर कोई साहित्य सेवी मोटा ताजा डबल आदमी है तो समझ लो उसमें माधूर्य नहीं, लोच नहीं, हिरदय नहीं दीपक का काम है जलना दीपक वही लबालब भरा होगा जो जला नहो, फिर भी आपकड़े जाते हैं एक-एक अंग से गर्व टपक रहा है यो घर से निकल कर वह दुकानदारों से आखे चुराते गलियों से निकल जाते थे पर आज वह गर्दन उठाय उनके सामने से जा रहे हैं आज वह उनके तकाजों का दनाईशिकन जबाब देने को तयार थे पर संध्या का समय है हर एक दुकान पर ग्राहक बैठे हुए हैं कोई उनकी तरफ नहीं देखता जिस रकम को वह अपनी हीना वस्था में दुरविचार समझते थे वह दुकानदारों की निगाह में इतनी जोखिम न थी कि एक जाने पहजाने आदमी को सा बाजार टोकते विश्यसकर जब वह आज किसी से मिलने जाते हुए मालूम होते हैं परवीड ने एक बार सरे बाजार का चकर लगाया पर जी ने भरा तब दूसरा चकर लगाया पर वह भी निस्फल तब वह खुद हाफिच समझत की दुकान पर जाकर खड़े हो गए हाफिच जी भी साते का कारोबार करते थे बहुत दिन हुए परवीड इस दुकान से एक छत्री ले गए थे और अभी तक दाम ने चुका सके थे परवीड को देखकर बोले महाशय जी अभी तक छत्री के दाम नहीं मिले ऐसे सौपचास ग्राहक मिल जाए तो दिवाला ही हो जाए अब तो बहुत दिन हो गए परवीड की बांचे खिल गए दिली मुराद पूरी हुई बोले मैं भूला नहीं हूँ हाफिजी इन दिनों काम इतना ज्यादा था कि घर से निकलना मुश्किल था रुपए तो नहीं हाथ आते पर आपकी दूआ से कदर शिनासों की कमी नहीं दो चार आदमी घेरे ही रहते हैं इस वक्त भी राजा साहबा जी वही जो नुकड़ वाले बंगले में रहते हैं उन्हें के हजार रहा हुँ दावत है रोज ऐसा कोई ने कोई मौका आता ही रहता है हाफिस समत प्रभावित होकर बुला अच्छा आज राजा साहब के हाँ तश्रीफ ले जा रहे है ठीक है आप जैसे बाकमालों की कदर रही सी कर सकते हैं और कौन करेगा सुभान अल्ला आप इस जमाने में यक्ता है अगर कोई मौका हाथ आ जाए तो गरीवों को न भूल जाएगा राजा साहब की अगर इधर निगा हो जाए तो फिर क्या पोशना एक पूरा विसाता तो उन्ही के लिए चाहिए धाय तीन लाग सालाना की आमदनी है परविर को धाय तीन लाग कुछ तुछ जान पड़े जब आनी जमा खर्च है तो दस बीस लाग कहने में क्या हाने बोले ढ़ाय तीन लाग आप तो उन्हें गालियां देते हैं उनकी आमदनी दस लाग से कम नहीं एक साहब का अंदास तो बीस लाग का है इलाका है मकानात है दुकाने है ठीका है अमानती रुपे हैं और फिर सबसे बड़ी सरकार बहादूर की निगाह है हाफिज ने बड़ी नमरता से कहा यह दुकान आपकी है जनाब बस इतनी ही अरज है अरे मुरादी जरा दो पैसे के अच्छे से पान बनाला आपके लिए आईए दो मिनट वैठिये कोई चीज पसंद हो तो दिखाऊं आप से तो घर का वास्ता है प्रवीर ने पान खाते हुए कहा इस वक्त तो तो मुआफ रखिये वहाँ देर होगी फिर कभी हाजिर होगा यहां से उठकर वह एक कपड़े वाली की दुकान के सामने रुके मनोहर दास नाम था इन्हें खड़े देखकर आखे उठाई बेचारा इनके नाम को रो बैठा था समझ लिया शायद इस सहर में है ही नहीं समझा रुपय देने आये बोले भाई प्रवीर जी आपने तो बहुत दिनों दर्शन ही नहीं दिये रुका कई बार भेजा मगर प्यादे को आपके घर का पता ही नहीं मिला मुनीम जी जरा देखो तो आपके नाम क्या है प्रवीर के प्राण तकाजो से सुखे जाते थे पार आज बह इस तरह खड़े थे मानो उन्होंने कवश धारन कर लिया है जिस पर किसी अस्तर का आगहात नहीं हो सकता बोले जरा इन राजा साहब के यहां से लोटा हूँ तो निशित होकर बैठू इस समय जल्दी में हूँ राजा साहब पर मनोहर दास के कई हजार रुपए आते थे फिर भी उनका दामन न छोड़ता था एक के तीन वसूल करता उसने परवीर जी को उची स्रेडी में रखा जिनका पेशा राईसों को लोटना है बोला पान तो खाते जाए महाश है राजा साहब एक दिन के हैं हम तो बार हो मासके हैं भाई साहब कुछ कपड़े दरकार हो तो ले जाई अब तो होली आ रही है मौका हो तो जरा राजा साहब के खजांसी से कहिएगा पूराना हिसाब बहुत दिन से पड़ा हुआ है अब तो सफाई हो जाए हम सब ऐसा कौन सा नफा लेते हैं कि दो-दो साल हिसाब ही नहो प्रवीड ने कहा इस समय तो पानवान रहने दो भाई देर हो जाएगी जब उन्हें मुझसे मिलने का इतना शौक है और मेरा इतना सम्मान करते हैं तो अपना भी धर्म है कि उनको मेरे कारण कश्ट न हो हम तो गुडगराहक चाहते हैं दौलत के भूखे नहीं कोई अपना सम्मान करे तो उसकी गुलामी करें अगर कोई रियासत का घमंड हो तो हमें उसकी परवाह नहीं प्रवीड जी राजा साहब के विशाल भवन के सामने पहुँचे तो दिये जल चुके थे अमीरों और रईसों की मोटरे खड़ी थी वर्दी पोश्ट दर्बान द्वार पर खड़े थे एक सज्जन मेहमानों का स्वागत कर रहे थे प्रवीड जी को देखकर वह जरा जिचके फिर उन्हें सीर से पाउं तक देखकर बोले आपके पास नवेद है प्रवीड की जेब में नवेद था पर इस भेद भाव पर उन्हें क्रोध आ गया उन्हीं से क्यों नवेद मांगा जाए और उसे भी क्यों नपूछा जाए बोले जी नहीं मेरे पास नवेद नहीं है अगर आप अन्ने महाशियों से मांगते हो तो मैं भी दिखा सकता हूँ वरना मैं इस भेद को अपने लिए अपमान की बास समझता हूँ आप राजा साहब से कह दीजिए प्रवीड जी आये थे और द्वार से लोट गये नहीं नहीं महाशय अंदर चलिए मुझे आप से परिचे नहीं था वे अदबी माफ करिएगा आप ही ऐसे महान भावों से तो महफिल की शोभा है इस्वर ने आपको वह बाणी परदान की है कि क्या कहना इस व्यक्ति ने प्रवीड को कभी ने देखा था लेकिन जो कुछ उसने वह हर एक साहित सेवी के विशय में कह सकते हैं और हमें विश्वास है कि कोई साहित सेवी इस दात की उपेक्षा नहीं कर सकता प्रवीड जी अंदर पहुँचे तो देखा बारह दरी के सामने विश्तरित और सुसंजक प्रांगड में बिजली के कुमकुमें अपना प्रकास फैला रहे हैं मध्य में एक होज है होज में संग मरमर की परी परी के सिर पर फबारा फबारे की फुहारे रंगीन कुमकुमों से रंजित होकर ऐसी मालूम होती थी मानू इंद्र धनुस पिखल कर उपर से बरस रहा है होज के चार ओर मेजे लगी हुई थी मेजो पर सुफेद मेजपोस उपर सुंदर गुलदस दे परवीर को देखते ही राजा साहम ने स्वागत किया आईए आईए आपकी हंस में आपकी हंस में आपका लेक देखकर दिल भड़क उठा मैं तो चकित हो गया मालूम ही न था कि इस नगर में आप जैसे रत्न भी चीपे हुए है फिर उपस्थिस सजनों से उनका परचे देने लगे आपने महाशे परवीर का नाम तो सुना होगा वह आप ही है क्या माधोर्य है क्या ओज है क्या भाव है क्या भाशा है क्या सूज है क्या जमतकार है क्या परवा है कि वाह वा मेरी तो आत्मा जैसे नरित्त करने लगती है एक सजन ने तो अंग्रेजी जो अंग्रेजी सूट में थे प्रवीर को ऐसी निगाह से देखा मानू वो चीडिया घर के कोई जीव हो और बोले आपने अंग्रेजी के कवियों का भी अध्यन किया है बायरन सेली कीट साद प्रवीर ने रुखाई से जवाब दिया जी हाँ थोड़ा बहुत देखा तो है आप इन महा कवियों में से किसी की रशनाओं का अनुवात कर दे तो आज हिंदी भासा की अमर सेवा करें प्रवीर अपने को बायरन सेली आद इसे जो भर कम ने समझते थे वो अंग्रेजी के कवि थे उनकी भाषा सेली विसे ब्यंजना सभी अंग्रेज की रुच की अनुपोल था उनका अनुवात करना वो अपने लिए गवरों की बात न समझते थे उसी तरह जैसे कि उनकी रशनाओं का अनुवात करना अपने लिए गवरों की वस्तुने समझते थे बोले हमारे यहां आत्मदर्सन का भी इतना अभाव नहीं है कि हम विदेशी कवियों से भिक्षा मांगे मेरा विचार है कि कम से कम इश्विसे में भारत अब भी पश्यम को कुछ सिखा सकता है यह अनरगल बात थी अंग्रेजी के भक्त महाशय ने प्रवीण को पागल समझा राजा सहब ने प्रवीण को ऐसी आँखों से देखा जो कह रही थी जरा मौका महल देखतर बाते कर और बोले अंग्रेजी साहते का क्या पोशना कविता में तो वह अपना जोड ही नहीं रखता अंग्रेजी के भक्त महाशय ने प्रवीण को सगर्व नेत्रों से देखा हमारे कवियों ने अभी तक कविता का अर्थ ही नहीं समझता समझा अभी तक वियोग और नक सिको कविता का आधार बनाये हुए है प्रवीर ने इट का जबाब पत्थर से दिया मेरा विचार है कि आपने वर्तमान कवियों का आध्यन नहीं किया या किया तो उतरी आँखों से राजा सहब ने अब प्रवीर की जबान बंद कर देने का निश्य किया आप मिश्टर परांजपे हैं प्रवीर जी आपके लेक अंग्रेजी पत्रों में छपते हैं और बड़े आदर की द्रिष्टी से देखे जाते हैं उसका आशेत ये था कि अब आप ने बहें किये प्रवीर समझ गए परांजपे के सामने उन्हें नीचा देखना पड़ा विदेशी बेस भूसा और भासा का ये भक्त जाती द्रोही होकर भी इतना सम्मान पाए ये उनके लिए असह है था पर क्या करते उसी भेस में एक दूसरे सज्जन आये राजा साहब ने तपाक से उनका अभिवादन किया आए डाक्टर चड़ा कैसे मिजाज है डाक्टर साहब ने राजा साहब से हांस मिलाया और फिर प्रवीर की और जिग्यासा भरी आँखों से ये नामी बैरिश्टर थे राजा साहब ने उनसे भी प्रवीर का परचे कराया उन्हें भी उसी अंदाज में कहा अच्छा आप कभी हैं और आगे बढ़ गए यही अभिने कई बार हुआ और हर बार प्रवीर को यही दाद मिली अच्छा आप कभी हैं यह वाग के हर बार प्रवीर के हिर्दे पर एक नया आगहात पहुँचाता था उसके नीचे जो भाव था वो प्रवीर खूप समस्ते थे उसका शीधा साधा से ये था कि तुम अपनी खायाली पुलाव पकाते हो पकाओ यहां तुम्हारा क्या प्रियोजन जैसे सम्मान की लोभियों का ये दंड है अब तो आखे खुली तुम कितने सम्मान के पात रहो तुम इस स्वार्थ में संसार में किसी के काम नहीं आ सकते वकील वैरिष्टर तुम्हारा संसार क्यों करे तुम उनके मुवक्किल नहीं हो ने उन्हें तुम्हारे द्वारा कोई मुकदमा पाने की आशा है, डाक्टर या हकिम तुम्हारा सम्मान क्यों करे, उन्हें तुम्हारे घर बिना फीस आने की इच्छा नहीं, तुम लिखने के लिए बने हो लिखे जाओ, बस और संसार में तुम्हारा कोई प्रियोजन नही सहसा लोगों में हलचल पढ़ गई आज के प्रधान आतितिका आगमन हुआ ये महाशे हाई कोट के जज नियुक्त हुए थे इसी उपलक्ष में ये जलसा हो रहा था राजा सहब ने लपक कर जल्द हाथ मिलाया और आकर प्रवीर जी से बोले आप अपनी कविता तो लिख लाए होंगे प्रवीर ने कहा मैंने कोई कविता नहीं लिखी सच तब तो आपने गजब ही कर दिया अरे भले आदमी आपसे कोई चीज लिख डालो दो ही चार पंक्तियां हो जाएं बस ऐसे औसर पर एक कविता का पढ़ा जाना लाजमी है मैं इतनी जल्दी कोई चीज नहीं लेख सकता मैंने ब्यार्थ थी इतने आदमियों से आपका परिचे करा है बिल्कुल ब्यार्थ अरे भाई जान किसी प्राचीन कविकी ही कोई चीज सुना दीजिए यहां कौन जानता है जी नहीं छमा कीजिएगा मैं भाट नहीं न कथक हूँ यह कहते हुए प्रवेर्जी तुरंत वहां से चल दी घर पहुँचे तो उनका चेहरा खिला हुआ था सुमित्रा ने प्रसन होकर पूछा इतनी जल्दी कैसे आ गए मेरी वहां कोई जरूरत न थी चलो चेहरा खिला हुआ है खुब सम्मान हुआ होगा हाँ सम्मान तो जैसी आशन है थी वैसा हुआ खुश बहुत हो इसी से कि आज मुझे हमेशा के लिए सबक मिल गया कि मैं दीपक हूँ और जलने के लिए बना हूँ आज मैं इस तत्यों को भूल गया इस स्वर ने मुझे ज़्यादा बहकने ने दिया मेरी ये कुटिया ही मेरे लिए स्वर्ग है मैं आज ये तत्यों पा गया कि साहित्य सेवा पूरी तपस्या है तो ये थी मुनसी प्रेमचंद की लिखी कहानी लेखक एक लेखक के मनुभाव उसकी सामाजिक आर्थिक दशा और मनुभैज्यानिक दशा कैसी होती है इस कहानी के माध्यम से बखो भी उसको दर्शाया गया है हलांकि मुनसी प्रेमचंद खुद एक लेखक थे और उनका जीवन अभाव में गुजरा था और कही न कहीं इस कहानी पर उनके जीवन की भी चाप पड़ी होगी और आप सभी जो स्रोता गढ़ हैं आप अंदाज लगाएएगा अनमान लगाएगा कि ये कथा मुनसी प्रेमचंद के जीवन से कितनी प्रेरित है और हमें कमेंट वाक्स में बताईएगा कहानी सुनने के लिए धन्यवाद नमस्कार